हेलो दोस्तों, welcome back to my success to YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, यदि आप किसी सरकारी या प्राइवेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या इंटरव्यू देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल एवं इम्पॉर्टेंट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप किसी भी सरकारी या प्राइवेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें कुछ ना कुछ क्वेश्चन जो कंप्यूटर से रिलेटेड भी आते हैं, तो इस वीडियो में मैं उन्हीं कंप्यूटर से Related Question के बारे में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड, मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, जैसे कि triple C, S S C, bank, U P P, railway, high court और बहुत सारे जो सरकारी और प्राइवेट एग्जाम होते हैं, इसमें जो कंप्यूटर से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं जो कि मल्टीपल होते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो मैं स्टार्ट करता हूँ और आपको बता देता हूँ। जो आपका पहला क्वेश्चन मिल जाएगा, जो पहला क्वेश्चन है वो है माइक्रोसॉफ्ट के इन्वेंटर कौन है। हाँ फ्रेंड्स, ऐसा भी कह सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट के फादर कौन है या जन्मदाता कौन से हैं। जो माइक्रोसॉफ्ट है ये बहुत बड़ी कंपनी है जो कि कंप्यूटर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर डेवलप करती है। हाँ फ्रेंड्स, जो इसके जन्मदाता हैं यानी इन्वेंटर हैं वही उनका नाम है Bill Gates, mister Bill Gates, जो कि अमेरिका से हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसके सामने इनकी पिक भी रख दी है, इनकी इमेज फ़ोटो भी रख दी है, जिससे आपको अगर आप इनको पहले नहीं कभी देखें तो इस क्वेश्चन के थ्रू आप इनको देख भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको पता चल गया होगा कि ये बिल गेट्स जी हैं जो माइक्रोसॉफ्ट के इन्वेंटर हैं, और ये जो ये कभी फर्स्ट नंबर पे हुआ करते थे जो दुनिया के सबसे अमीर आदमी। तो फ्रेंड्स, अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, इथरनेट संबंधित है, जो हमारा आपने पढ़ा होगा इंट्रानेट, इंटरनेट, इथरनेट। तो ये क्वेश्चन आपका इथरनेट इंटरनेट से लिया गया है। जो हमारा इथरनेट है वो किससे संबंधित है, तो लैन से है। लैन का मैंने यहाँ पर एक लैन नेटवर्क की मैंने यहाँ पर एक फ़ोटो रख दी है, जिससे आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा कि लैन क्या होता है। छोटे-छोटे नेटवर्क या छोटे-छोटे कंप्यूटर को आपस में जोड़ के एक लैन तैयार किया जाता है, जिसे हम लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको समझ आ गया होगा। अब मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, एक प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है। हाँ फ्रेंड्स, एक प्रिंटर जो होता है वो हमारा आउटपुट डिवाइस होता है। जब हम कोई कंप्यूटर पे इंस्ट्रक्शन देते हैं हार्ड कॉपी के लिए, तो जो हमारा प्रिंट करता है वो हमारा आउटपुट कहलाता है।
तो जो हमारा प्रिंटर होता है वो एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस होता है होता है, जो कि हमारे द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शन को वो हार्ड कॉपी में निकालता है। तो फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, एक डीवीडी उदाहरण है। जो एक डीवीडी होता है वो ऑप्टिकल डिवाइस का उदाहरण है। इसमें मैं, मैंने भी इसकी पिक रख दी है, अगर बहुत लोग नहीं जानते तो आप इसके थ्रू देख सकते हैं इसे। तो फ्रेंड्स, अब आपको समझ आ गया होगा ये क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी है। तो फ्रेंड्स, मैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ। नेक्स्ट आपको नेक्स्ट मिल जाए, कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का कार्य होता है। हाँ फ्रेंड्स, मैं बात करता हूँ, जैसे कि आपने अगर कंप्यूटर पढ़ा होगा, कंप्यूटर के बारे में अगर कोई कोर्स किया होगा तो हंड्रेड परसेंट आप इसके बारे में जानते होंगे कि कंप्यूटर जो हमारा सीपीयू होता है, जिसे हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं, जो सीपीयू होता है, तो सीपीयू में जो होता है वो तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है कि जो हमारे वर्किंग होती हैं वो तीन पार्ट में होती हैं। तो पहला होता है हमारा कि सी यू होता है, दूसरा होता है ए एल यू, और जो हमारा तीसरा होता है वो ई एम यू होता है। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारा है ये हमारा है ए एल यू, जो गणना एवं प्रोसेस करना होता है। जो जो हमारा सी पी यू का यूनिट का कार्य होता है वो गणना एवं प्रोसेस करना होता है। तो फ्रेंड्स, मैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन मिल जाएगा आपको कि three one upon two inch floppy किस प्रकार की डिवाइस है। तो जो हमारी फ्लॉपी डिस्क या हार्ड डिस्क होती है वो स्टोरेज डिवाइस होती है। स्टोरेज डिवाइस वो डिवाइसें होती हैं जिसमें कुछ हम अपना डेटा रख सकते हैं और कभी भी उसे ओपन कर सकते हैं। यानी टोटली कहने का मतलब किसी भी, जैसे कि आपके मोबाइल में मेमोरी होती है तो उसमें कुछ हम सेव कर देते हैं तो कभी भी उसको ओपन करके हम देख सकते हैं। तो उसी तरह फ्लॉपी डिस्क भी स्टोरेज डिवाइस है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट, रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन जो है ये बैंक क्लर्क में पूछा गया था। ये इजी क्वेश्चन है, पर ये क्वेश्चन आया था बैंक क्लर्क में, जिसका फुल नेम होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। मैंने इसके सामने इसकी पिक भी रख दी है कि ऐसे रैम होती है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो या दो से अधिक प्रोग्राम की कई प्रोसेसर द्वारा शीघ्र प्रोसेसिंग कहलाएगी मल्टी प्रोग्रामिंग। हाँ फ्रेंड्स, जब कई सारे प्रोग्राम प्रोसेस करते हैं तो वहाँ पर मल्टी प्रोग्रामिंग होती है। नेक्स्ट है, ज़्यादातर प्रयोग होने वाला इनपुट डिवाइस। ज़्यादातर जो प्रयोग होने वाला है वो कीबोर्ड है, माउस है, माउस भी आता है, लेकिन इसमें जो ऑप्शंस है, क्योंकि माउस इसमें दिया नहीं है तो इसमें अब कीबोर्ड आ जाएगा। कीबोर्ड भी बहुत जो इम्पोर्टेंट होता है कंप्यूटर के लिए। विदाउट कंप्यूटर, जैसे कि विदाउट कीबोर्ड के या माउस के वर्क करना बहुत ही हार्ड हो जाता है, करने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है। तो जो इसका इम्पोर्टेंट डिवाइस है वो कीबोर्ड है।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नेटस्केप नेविगेटर क्या है? एक इंटरनेट ब्राउजर होता है एक। अगर आपने नाम सुना होगा, अगर आप इंटरनेट चलाते होंगे या आप इससे रिलेटेड कोई कोर्स किया होगा या आप इसको इसके बारे में एडवांस नॉलेज है तो आपको मालूम होगा कि इंटरनेटस्केप नेविगेटर क्या है। एक इंटरनेट ब्राउजर होता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सबसे कॉमन पॉइंट करने वाली इनपुट डिवाइस माउस। जो पॉइंटिंग मतलब कि जब जैसे हमारा कर्सर ब्लिंक करता है, ऐसा भी कह सकते हैं। इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे कि हम ब्लिंक कर रहा है हमारा एक कर्सर यहाँ पे, तो ये हमारा होगा पॉइंटिंग करने वाली डिवाइस यानी कि माउस। फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट एक्सप्लोरर का एक एक प्रकार है। एक जो इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है ये हमारा एक ब्राउज़र का प्रकार होता है जो कि हमारा विंडो में बाय डिफ़ॉल्ट मिलता है, हमें इसे डाउनलोड नहीं करना पड़ता। जब हम इसे विंडो इंस्टॉल करते हैं तो ये ऑटोमेटिक हमारे विंडो में इंस्टॉल हो जाता है। और बहुत सारे जो ब्राउज़र होते हैं उनको हमें इंटरनेट पर डाउनलोड करना पड़ता है, तो ये हमारा ब्राउज़र होता है एक। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा विंडो एसेसरीज में नहीं पाया जाता है? फ्रेंड्स एक एसेसरीज होती है कंप्यूटर में या विंडो में, ऐसा कह सकते हैं आप, उसमें एक कुछ लाइब्रेरी या कह सकते हैं या पूरी फाइल होती है, उसमें जो होता है वो इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं पाया जाता है और इसमें सारे जो ऑप्शन होते हैं, paint brush, notepad, word pad सारे होते हैं, पर इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं होता है। ये कहने का मतलब नहीं कि विंडो में नहीं होता, विंडो में होता है, लेकिन एक लाइब्रेरी होती है या ऐसा कह सकते हैं कि फाइल होती है, उसमें इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? तो फ्रेंड्स इसमें साउंड है, इस साउंड तो हमें आवाज़ प्रदान करता है, यानी कि जब हम कुछ म्यूजिक बजाते हैं तो उसमें आवाज़ आती है, यानी वो भी आउटपुट हो गया। इंटरप्रेटर भी आउटपुट हो गया। प्रिंटर हमें हार्ड कॉपी प्रोवाइड करता है, ये भी हार्डवेयर हो गया। यानी इसमें क्वेश्चन इनमें से कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण नहीं, तो माउस ही है, क्योंकि माउस तो इनपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में कौन वर्ड प्रोसेसिंग का सॉफ्टवेयर है? वर्ड प्रोसेसिंग का मतलब आप समझ ही गए होंगे कि एम एस वर्ड के बारे में हम बात कर रहे हैं। एम एस वर्ड की मैंने यहाँ पर पिक रख दी है, उसका सिंबल या लोगो कह सकते हैं। तो जो प्रोसेसिंग का, वर्ड प्रोसेसिंग का जो सॉफ्टवेयर है वो एम एस वर्ड है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, बायोस का पूरा नाम क्या होता है, यानी कि बायोस का फुल नेम क्या होता है? तो इसका जो फुल नेम होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, इसका जो फुल नेम होता है ये होता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको बायोस के बारे में और, और अधिक जानना है तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं, मैं इसके बारे में वहाँ बता रखा हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, ईमेल प्रणाली के जनक। हाँ फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि जो कि हमारा मैसेज, जैसे कि कुछ हमें शेयर करना होता है, इंपॉर्टेंट मैसेज है ईमेल के थ्रू, जो कि प्रोफेशनली वे हो जाता है हमारा, जो कि ईमेल हम शेयर करते, सेंड करते हैं किसी के पास, तो उसके जो जनक हैं, इसके जन्मदाता हैं, वो हमारे रे टॉमलिंसन जी हैं, जो कि जो हमारा जो जो इन्होंने स्टार्ट किया था फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। ये उनकी पिक है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। फिलहाल इनका निधन भी हो चुका है। जो इसका सही आंसर है ईमेल प्रणाली के जनक का, वो है रे टॉमलिंसन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अंडू समकक्ष है, यानी कि जब कंट्रोल जेड करते हैं तो वही होता है हमारा अंडू। इसकी जो शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस जेड है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कंप्यूटर में वायरस सामान्यतः आते हैं। तो जो हमारा कंप्यूटर होता है वो जो इसमें ऑप्शन हैं, जबकि इंटरनेट से आता है, इंटरनेट से तो वायरस आ ही जाते हैं। जैसे कोई भी हम साइट ओपन करते हैं, बहुत सारे ऐसे साइट होते हैं जिसको ओपन करने से हमारे कंप्यूटर में वायरस आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जब हम ईमेल करते हैं तो उसके थ्रू कुछ ना कुछ वायरस हमारे आ रहे हैं। अगर एंटीवायरस नहीं है हमारे सिस्टम में तो कुछ ना कुछ नो हमारे सिस्टम में वायरस आ जाते हैं। तो इसमें जो ऑप्शन है उसमें से जो ऑप्शन सही है वह ईमेल से आते हैं। तो मैंने उसकी पिक भी दे रखी है कि वायरस ऐसे आते हैं, वो ऐसे ग्राउंडिंग रहता है, उसके बाद वायरस उसके अंदर एंट्री कर जाते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा चार्ट प्रकार एम एस एक्सेल में मौजूद है? हाँ फ्रेंड्स, जो इसमें है बबल। बबल होता है कि जैसे कि कोई मैंने मार्कशीट बना ली या सैलरी शीट बना ली, तो ये जैसे उसकी सैलरी, जैसे सैलरी लेकर चलिए, जैसे कि किसी की सैलरी कम है तो वो छोटा उसमें बबल बनेगा, अगर किसी की उससे ज़्यादा है तो उससे थोड़ा बड़ा बनेगा। इसी तरह ये बबल का एग्जाम्पल होता है चार्ट। जैसे कोई हमें पूरा एक ग्राफिक ग्राफिक बेस में हमें तैयार करना है कुछ एक पूरा चार्ट, तो वहाँ पर हम बबल चार्ट का यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जिसमें सही आंसर वो बबल है जो कि एम एस एक्सेल में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, कंट्रोल एवं शिफ्ट की किस प्रकार की कीज है? तो इसमें ऑप्शंस दे रखे फंक्शन, एडजस्टमेंट, मॉडिफायर, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसमें से कोई नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा, जो इसका करेक्ट आंसर है वो है हमारा स्पेशल की होती हैं, जो हमारे कंट्रोल और शिफ्ट कीज होती हैं। फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन है, प्रिंटर के आउटपुट गुणवत्ता को मापा जाता है डॉट पर इंच में, आपको पता ही होगा। और फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, एक डिजिटल वॉच में किस प्रकार का कंप्यूटर पाया जाता है? जो हमारी वॉच होती है, घड़ी, जो हमारी घड़ी होती है उसमें जो डिजिटल होती है उसमें किस प्रकार का कंप्यूटर पाया जाता है? तो कंप्यूटर का मतलब यहाँ है एक शॉर्ट सर्किट से हुआ, क्योंकि जो होता है इसमें सुपर कंप्यूटर नहीं होता, ना हाइब्रिड होता, मेन फ्रेम। जो इसमें क्वेश्चन का सही आंसर था इनमें से कोई नहीं, लेकिन मैं आप, मैंने सोचा मैं आपको बता दूं कि अगर, अगर आप नहीं जानते हैं कि डिजिटल वॉच में कौन सा कंप्यूटर होता है तो यहाँ पर लिखा है एम्बेडेड कंप्यूटर, जिसकी पिक ये है। एक प्रकार की सर्किट होती है जिसका मतलब यहाँ एक सर्किट से है, कंप्यूटर का मतलब सर्किट से है। फ्रेंड्स अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है एम एस पावर पॉइंट में जूम प्रतिशत का अधिकतम मान कितना होता है? 400 होता है। अगर पावर पॉइंट आप ओपन कर रहे हैं जो कि एम एस ऑफिस का पार्ट होता है एम एस पावर पॉइंट, अगर आपने कोर्स किया होगा कंप्यूटर पे तो आपको मालूम होगा पावर पॉइंट में जो अधिकतम है, जो मैक्सिमम जैसे जूम करने की जो कैपेसिटी होती है वो 400 से ज़्यादा आप नहीं कर सकते एम एस पावर पॉइंट में। अगर हम बात करें एम एस एक्सेल की तो एम एस एक्सेल में भी कुछ ऐसा ही है, एम एस एक्सेल में भी आप 400 से ज़्यादा जूम साइज नहीं कर सकते हैं। लेकिन हम जब बात करते हैं एम एस वर्ड की तो एम एस वर्ड में आप 500 तक जूम कर सकते हैं। और जो हमारा एम एस पावर पॉइंट है और एम एस एक्सेल है दोनों में एक ही साइज है इसकी, जो कि 400 है। फ्रेंड्स आपको इससे Related Question पूछ लिए जाते हैं क्योंकि मैंने इसमें जो क्वेश्चन बताया वो पावर पॉइंट पे लेकर बताया है। अगर एम एस वर्ड का आ जाए तो आप वहाँ पर 500 चूज करिएगा, अगर एम एस एक्सेल से आ जाएगा तो वहाँ भी 400 आप चूज करिएगा। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर में आई गलती को क्या कहते हैं? हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि हम कुछ लिख रहे हैं, जैसे कि हार्ड कॉपी में कुछ पेन से लिखते हैं तो उसमें कहते हैं कि गलती हो गई, एरर हो गई। लेकिन जब कंप्यूटर में कुछ गलती होती है या गलती आती है तो उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम जानते हैं बग के नाम से। हाँ फ्रेंड, मैंने इसे हाईलाइट नहीं कर रखा है लेकिन मैं हाईलाइट कर देता हूँ इसे, लेकिन ये जो सही आंसर इसका है वो बग है। जब हमारे कंप्यूटर में कोई भी किसी प्रकार की गलती आती है जो तो उसे हम बग कहते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको सारी जितने भी मैंने क्वेश्चन बताए हैं आपको अच्छे लगे होंगे, आशा करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको कोई क्वेरी है इससे Related Question से रिलेटेड, या इसमें मैंने कोई गलत बता दिया या मैंने सही बताया है, या आपको कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड आप पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मैं बताइए, तो मैं उसके लिए आपके लिए सलूशन लाने की पूरी कोशिश करूँगा। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो मैं यही कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आने वाली वीडियो मेरी मिल सके। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए बाय, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and meet you next video. Bye bye friends.